हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये है अजंता का digital wall clock. आज के वीडियो में मैं आपको इसका टाइम को कैसे सेट किया जाता है वो आज के वीडियो में बताने वाला हूं। और दोस्तों अभी तक आपने इसका Unboxing Video नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दिया हूं, आप इसका Unboxing Video भी जाकर देख सकते हैं। तो हे गाइस, मेरा नाम है Anish and you are watching Solankiji Technical. दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, SUBSCRIBE कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। इससे मेरे अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा टाइम टू टाइम। और एक बात और बताना चाहता हूं, अगर आपको ये वॉच लेना होगा तो इसका Buying Link आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अब हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। स्टार्ट तो आप देख सकते हैं फ्रंट साइड से ये कुछ इस प्रकार का दिखाई दे देता है आपको, और बैक एंड साइड से आपको ये कुछ इस प्रकार का दिखाई दे देता है। यहाँ पे वॉल माउंट के लिए आपको एक होल मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो इसका जो टाइम मैनेजमेंट है आपको इससे सेट करना होता है। तो सबसे पहले हम इसको पावर में लगाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको पावर में लगा दिया है। पावर जैसे चालू करेंगे आप देख सकते हैं आपको कुछ इस प्रकार का आपको डिस्प्ले में शो हो रहा होगा। अब हमको करना है इसका टाइम को सेट। तो टाइम सेट करने के लिए आप देख सकते हैं इसके बैक साइड में आपको चार बटन मिल जाता है। आप देख सकते हैं सबसे पहला बटन है आउट का, दूसरा सेट का, तीसरा अप का और जो फोर्थ बटन है वो रीसेट का आपको मिल जाता है। तो इसमें से Time Setting में आपको दो बटन बस यूज़ होगा, वो है पहला सेट बटन और दूसरा है अप बटन। ये दो बटन यूज़ होगा और जो आउट बटन और रीसेट बटन है वो इस पे यूज़ नहीं होगा, लेकिन इसका भी यूज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ। देखिए रीसेट बटन का क्या यूज़ है, जैसे आपने कोई भी टाइम सेट किया उसको रीसेट करने का रीसेट बटन काम आता है। देखिए ये अब रीसेट हो गया जैसे मैंने रीसेट बटन दबाया। और जो ये आउट बटन है उसका भी मैंने आपको यूज़ बता देता हूँ। देखिए जो आउट बटन है ये देखिए मैंने सेट बटन दबाया। अब सेट बटन से आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लिंकिंग चालू हो गया। आपको यहाँ से बाहर जाना है तो आपको ये आउट बटन को आपको दबा देना है। तो आउट बटन और रीसेट बटन बस यही काम आता है। चलिए अब मैं आपको इसका टाइम को सेट करके बता देता हूँ। तो आपको टाइम को सेट करना है तो सबसे पहले आपको दबाना होगा सेट बटन, यानी कि नंबर टू वाला जो बटन है सेट, इसको आपको दबा देना है। इसके बाद आपको अप बटन को दबाना है। अभी चल रहा है ईयर 21, तो आपको 21 टाइम्स आपको अप बटन को दबाना है। देखिए 21 पे जैसा आ जाएगा आपको फिर से सेट बटन दबा देना है। जैसे आप सेट बटन को दबाएंगे वो ईयर से मंथ पे शिफ्ट हो जाएगा, मंथ से डेट पे शिफ्ट हो जाएगा, डेट से टाइम पे शिफ्ट हो जाएगा। इसी प्रकार से वो शिफ्ट होते जाएगा। चलिए अभी मंथ है फोर्थ, यानी कि अप्रैल मंथ चल रहा है अभी, तो मैं इसको अप्रैल पे सेट कर देता हूँ, यानी कि फोर मंथ। फिर मैं सेट बटन दबा देता हूँ तो डेट पे आ गया। आज है डेट 25, तो मैं अप बटन को 25 टाइम्स दबाऊंगा।
तो आप देख सकते हैं 25 डेट आ गया। अब मैं फिर से सेट बटन को दबाऊंगा। अब आप देख सकते हैं अभी आ गया ये टाइम वाला सेक्शन। अब टाइम वाला सेक्शन में पीएम होता है, एएम होता है, तो अभी ये पीएम पे है। अगर आपको इसको एएम पे लाना है तो आपको जो ये अप बटन है आपको इसको दबाते रहना है जब जब तक ये पीएम से एएम में ना चले जाए। तो चलिए मैं अब अभी अप बटन को दबाते जा रहा हूँ। देखिए अभी ये एएम में आ गया। अगर आपको इसको फिर से पीएम में लाना है तो आपको इसको फिर से दबाना पड़ेगा, आपको ये बटन को, अब बटन को आपको दबाते रहना है। देखिए अब ये आ गया वापस से पीएम में। अभी बज रहा है चार, तो मैं इसको चार पे सेलेक्ट कर देता हूँ और सेट बटन दबा देता हूँ। जैसे ही मैं सेट बटन दबा देता हूँ अब ये शिफ्ट हो जाता है मिनट पे। अभी मिनट हो रहा है आठ, तो मैं अब क्या करता हूँ आठ पे इसको सेलेक्ट कर देता हूँ। ठीक है, जैसे ही आप इसको आठ पे सेलेक्ट करेंगे और आप देख सकते हैं अभी ये मिनट बढ़ते जा रहा है। जैसे ही इसका जो सेकंड है वो सेलेक्ट हो जाएगा, उसके बाद आपको सेट बटन को आपको दबा देना है। फिर से सेट बटन दबा देना है, फिर से सेट बटन और फिर से सेट बटन और फिर से सेट बटन। तो बस इसके बाद आपको सेट बटन को ही दबाते रहना है। तो आप देख सकते हैं जो टाइम है अभी चल रहा है, आज है पच्चीस चार दो हज़ार इक्कीस, अभी बज रहा है चार बज के आठ मिनट और ट्वेंटी नाइन सेकेंड और अभी ये पीएम में सेलेक्ट हो गया। टेम्परेचर ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका हो जाएगा सेट, और जो ये है डे ये भी बाय डिफ़ॉल्ट सेट हो जाएगा जैसे आप टाइम को सेट करेंगे। तो इस प्रकार से आप Ajanta digital wall clock का किसी भी clock को आप सेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये clock लेना होगा तो इसका Buying Link आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो आज का वीडियो बस यही था। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, SUBSCRIBE कर देना, और आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Bye bye, take care.